देखिए, जब आप अपने मकान का काम करवाते हैं तो इसमें कॉलम जो है बहुत अहम भूमिका निभाता है। आपके मकान का पूरा लोड कॉलम पर होता है और अगर आप मकान को दो मंजिल, तीन मंजिल या पाँच मंजिल ले जाना चाहते हैं तो इसमें जो कॉलम उठाने की तकनीक है उसमें दो बातें अहम होती है। सबसे पहले तो ये आपने अपने मकान का फाउंडेशन कैसे उठाया है और दूसरी बात मैटर करती है जो आपके कॉलम की size है उस पर। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि कई कॉन्ट्रैक्टर ऐसे होते हैं जो इंजीनियर बनने के चक्कर में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करवा देते हैं। तो ये हम आपको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आप यहाँ वीडियो में देख सकते हैं कि ये 20 बाई 30 का मकान है जिसमें दो कॉलम है, इसे पास पास दिया गया है, बल्कि यहाँ पे इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी क्योंकि कॉलम अगर आप ज़्यादा पास पास में देते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपको एक कॉलम की कास्टिंग में तकरीबन आठ से दस हज़ार रुपये आपके लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बहुत से कॉन्ट्रैक्टर ऐसे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे इस वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फीट की दूरी पर तकरीबन दो कॉलम दिए हुए हैं, आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ा नुकसान जो है वो हाउस के ओनर को होता है, क्योंकि जब कॉन्ट्रैक्टर ऐसे काम करता है, वो खुद इंजीनियर बनने लगता है, तो आपको सबसे ज़्यादा नुकसान देखने मिलता है। अब देखिए, इसमें एक बात ये निकल कर आती है कि अगर आपके यहाँ कॉन्ट्रैक्टर ऐसे काम करता है तो इसमें आपको नुकसान क्या होता है। और इसमें एक बात जो समझने वाली है वो ये कि अगर आप चाहते हैं कि आपका मकान मजबूती के साथ बने और आप भविष्य में अगर उसे दो मंजिल तीन मंजिल लेकर जाएं तो इसमें आपको कौन सी दो बातें हैं जिसका ध्यान रखना होता है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये, अगर आप अपने मकान की प्लानिंग ये करते हैं कि आप उसे भविष्य में दो मंजिल या तीन मंजिल तक बनाना चाहते हैं तो इसमें जो पहला पॉइंट आता है वो है फाउंडेशन का। देखिए, इसमें जो कॉलम के गड्ढे हैं उसे अगर आप दो मंजिल या तीन मंजिल के हिसाब से बनाते हैं तो इसमें कम से कम उनकी गहराई छः से सात फीट तक होनी चाहिए। ये सबसे पहली बात है। और दूसरी बात करती है मैटर जो आता है वो है कॉलम की size की। देखिए, जो बहुत से लोग मकान बनाते हैं जिनके मकान एक मंजिला होते हैं या दो मंजिला वो ले जाना चाहते हैं तो उसमें आप जो है कॉलम की size नौ इंच से एक फीट तक रख सकते हैं। लेकिन आपने बड़ी-बड़ी बिल्डिंगों को देखा होगा जिसमें जो कॉलम की size है वो दो फीट बाई तीन फीट तक के रखते हैं और इसमें जो बार का उपयोग किया जाता है वो अट्ठारह से बत्तीस एम एम तक की बार का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ ये ध्यान रखनी है, अगर आप चाहते हैं कि आप अपने मकान को मजबूती के साथ बनाएं तो उसमें आपको कॉलम ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि यहाँ पे जो कॉलम का फंक्शन होता है, कॉलम जिस हिसाब से दिया जाता है, जिस हिसाब से उसे डिज़ाइन किया जाता है, आपको उसे समझने की ज़रूरत है। क्योंकि कई कॉन्ट्रैक्टर ऐसे होते हैं वो अपने आप को इंजीनियर समझने लगते हैं और आपके मकान में एक्स्ट्रा कॉलम देकर वो आपके ऊपर खर्चा ही बढ़ाते हैं। तो आपको एक बात यहाँ पे ध्यान रखनी है। अब देखिए, कौन से कॉलम पर आप कितना लोड दे सकते हैं, इसे कैसे निकाला जाता है, इसके बारे में हम जल्द ही एक वीडियो लेकर आएंगे जिससे आप पूरी तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आप अपने मकान का काम करवाते हैं तो आपको उसमें कितने कॉलम देने चाहिए, कौन से size का कॉलम देना चाहिए जिससे भविष्य में आगे बढ़ाते हैं तो उसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।